फिरोज खान के डायरेक्शन में बनी फिलीम कुर्बानी भी जून 1980 में रिलेज हुई थी इस फिलीम में फिरोज खान्ना जिन्नरामान मुख्य भूमिका में थे तो जाने मने खलनायक, अमजद कान, कादर कान, अमरेजवरी, शक्तिकपूर, मैक मौन भी थे वही कॉमेडी में टुन्टुन्स, जगदीप और अरुना एरैम भी थे, हर फिलीम मेकिंग के पिछे कोई न कोई किस्सा जरू होता है कुर्बानी फिलीम के 24 साल पर फिरोज खान के बेटे फर्दिंग खान ने दिल चस्प खुलासा किया है चवाल साल पहले जिस फिलीम को लेकर फिरोज खान बुरी तरह डरे हुए थे वो फिलीम साल 1980 की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिलीम बनी कुर्बानी फिलीम को बनाने में उरूले अपना खुन पसिना आसु सब बहा दिया था फिलीम की काम में या भी ना सिर्फ उनकी सारी जंगाओं को दूर कर दिया बल्खे उनके भरोसों को भी कायम रखा था फिरोज खान के लिए ये अपल किसी जादू से कम नहीं था फिरोज कांग के बेटे फर्दिन खान भी अक्टर है और लंबे समसे फिल्मों से दूर है। एक फिल्म को बनाने में खून पसीना असु सब कुछ होते है। कुरवारी फिल्म को फिरोज खान ने केके शुकला के साथ मिलकर लिखा था। कल्यान जी अनन जी और ची की दोड़ी ने इस फिल्म को संगित दिया था। फिल्म के गाने लैला हो लैला आप जैसा कोई मेरी जिन्दगी में आये हम तुम्हें चाहते हैं। जवर्दी सीथ हिट और आज भी पॉपुलर है। कुरवारी फिल्म फिल्म हुई तो बॉक्स ऑफिस्वर कमाई का रेकॉर्ड तोर दिया। कहते हैं मुंबई में ही तीन मैने होस्कूल चले थी। फिल्म की दुहादार कमाई दे नोटों की बारिश कर दे थी।